हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम देखेंगे चार मिनट में चालीस gk के सवाल, जहां से कि आपके सभी एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। फिर चाहे वो आपका ssc cgl हो, एनटीपीसी हो या ग्रुप डी हो, सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। तो आप इसे बिल्कुल आपको इसे रट लेने हैं ये चालीसों क्वेश्चन को, जो कि आपके लिए यहाँ पे आपको याद भी हो जाएगा लगभग। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं कादम्बरी किसकी रचना है, तो बाणभट्ट। नेक्स्ट है आपका भारत के किस राज्य में जनसंख्या घनत्व सबसे कम है, तो अरुणाचल प्रदेश में। नेक्स्ट है हमारा विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है, तो वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय है वाशिंगटन डीसी में। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है पेंसिल की लीड किसकी बनी होती है, तो the right answer is graphite. संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई, तो 9 दिसंबर 1946 को। अशोक के अधिकांश शिलालेख किस लिपि में लिखे हैं, तो ये आपका हो गया ब्राह्मी लिपि में। रिवर्स फ्लिंग का संबंध किस खेल से है, तो हॉकी से। शुष्क सेल में क्या होता है, तो अमोनियम क्लोराइड होता है। मानस अभ्यारण्य किस राज्य में है, तो आसाम में है। विश्व में सबसे बड़ा डाकतंत्र किस देश का है, तो भारत का है। अगला है आपका यहाँ पे लाल तिकोन किसका प्रतीक चिन्ह है, तो परिवार नियोजन कार्यक्रम का। श्रीनगर की स्थापना किसने की, तो अशोक ने की है। गांधी इरविन समझौता किस वर्ष हुआ, तो गांधी इरविन समझौता 3 मार्च 1931 को हुआ। भारतीय संघ का राष्ट्रपति किसके परामर्श से कार्य करता है, तो प्रधानमंत्री के सलाह परामर्श से। गंधक के साथ रबड़ को गर्म करने की क्रिया क्या कहलाती है, तो वल्कनीकरण कहलाती है। पश्चिमी और पूर्वी घाट किन पहाड़ियों में मिलते हैं, तो नीलगिरी पहाड़ियों में। अगला है आपका यहाँ पे जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में अंतरिम सरकार का गठन कब हुआ, तो सितंबर 1946 में। क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है, तो 22 गज या 66 फुट। मोतीलाल नेहरू स्पोर्ट्स स्कूल हरियाणा में कहाँ स्थित है, तो राई सोनीपत में। भारत के भूतपूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु कहाँ हुई थी, तो ताशकंद में हुई थी। कालिदास ने किस भाषा में रचनाएं लिखी थी, तो संस्कृत भाषा में। अगला है आपका 12 मार्च 1940 को जलियांवाला बाग हत्याकांड कराने वाले माइकल ओ डायर की किसने लंदन में हत्या की थी, तो उधम सिंह ने ही माइकल डायर को मारा था लंदन में। नेक्स्ट है आपका सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की, तो महात्मा ज्योतिबा फूले ने। टोडा जनजाति किस राज्य में निवास करती है, तो तमिलनाडु में। हरियाणवी भाषा की पहली फिल्म कौन सी है, तो चंद्रावल। असम का पुराना नाम क्या है, तो कामरूप है।
अगला है आपका प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू हुआ? तो सन 1973 में। प्याज लहसुन में गंध किस तत्व के कारण होती है? तो सल्फर। केंद्र राज्य संबंधों के अध्ययन हेतु कौन सा आयोग गठित किया गया? तो सरकारिया आयोग। नई दिल्ली का वास्तुकार कौन था? तो एडविन ल्यूटिन, जो कि आपका इंग्लैंड का था। नेक्स्ट है हमारा मंगल और बृहस्पति ग्रहों के बीच ग्रहों के समान चक्कर लगाने वाले पिंड क्या कहलाते हैं? तो क्षुद्र ग्रह कहलाते हैं। पृथ्वी पर दिन रात कहाँ बराबर होते हैं? तो भूमध्य रेखा पर। मीनाक्षी मंदिर कहाँ स्थित है? तो मदुरै तमिलनाडु में। संसार में सर्वाधिक दूध उत्पादन किस देश में होता है? तो भारत में। पागल कुत्ते के काटने से कौन सा रोग होता है? तो रैबीज या हाइड्रोफोबिया होता है। दक्षिण भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो अनाईमुदी है। सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर बनाई गई है? तो नर्मदा नदी पर। तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के तट का क्या नाम है? तो कोरोमंडल तट। नीली क्रांति का संबंध किस क्षेत्र से है? तो मत्स्य पालन से। भारत में सर्वाधिक मूंगफली का उत्पादन किस राज्य में होता है? तो गुजरात में। तो ये थे आपके 40 क्वेश्चन। आई होप आपको सारे क्वेश्चन याद हो गए होंगे। अगर आपको फिर से नहीं याद हुआ तो आप इस वीडियो को दोबारा देख लो। चार मिनट आपके लिए कुछ ज़्यादा समय नहीं है कि आप इसे दोबारा नहीं देख सकते हो। Then bye and thanks for watching this video.